जो बच्चा मेहनत कर से मेहनत करेगा, जो बच्चा खुद एग्जाम देगा, अपने बलबूते पर आएगा, वो बच्चा सफल हो पाएगा।
पशुचर भर्ती परीक्षा जिसे कहें, सात हजार पदों के लिए सत्रह लाख आवेदन आए हैं। किस रूप में इस परीक्षा को देखते हैं, क्योंकि ये आपके कार्यकाल की सबसे बड़ी भर्ती परीक्षा होने जा रही है?
जी, ये बिल्कुल काफ़ी बड़ी परीक्षा है। सत्रह लाख से ज़्यादा अभ्यर्थी हैं और ये सिर्फ चूँकि टेंथ स्टैंडर्ड पास इसका जो क्वालिफिकेशन था उसकी वजह से संख्या काफ़ी बढ़ गई है और इसकी भी तैयारी हम पूरी कर लेंगे। इसका एग्ज़ाम तो सितंबर के अंदर में रखा हुआ है। चूँकि सत्रह लाख बच्चे होंगे तो उसके अंदर हम छः से आठ पारियों में एग्ज़ाम कराएंगे ऑल ओवर राजस्थान और मुझे उम्मीद है कि इसमें कोई किसी तरह की परेशानी नहीं होगी। ये O M R based exam होगा और चूँकि बहुत बड़ी परीक्षा होगी तो उसकी तैयारी भी काफ़ी बड़ी करनी पड़ेगी, लेकिन हमारे पास वक्त है और हमारे पास पूरा सहयोग है राज्य सरकार का, जिला प्रशासन का, संभागों का, और हम कोशिश करेंगे ये पूरी परीक्षा ऑल ओवर राजस्थान हर डिस्ट्रिक्ट में कराएं, तो इसकी पूरी तैयारी कर ली जाएगी।
सर, पशुचर भर्ती परीक्षा को लेकर विद्यार्थियों को कोई खास संदेश, क्योंकि परीक्षा से पहले परीक्षार्थियों के मन में बहुत ज़्यादा डर बना हुआ रहता है, कई बार वह ऐसे गिरोह के चंगुल में फंस जाते हैं जो उनको नौकरी लगाने का झांसा देते हैं।
तो मेरा सब अभ्यर्थियों से यही एक संदेश है कि कई बार मुझे मैसेज आए बच्चों को कि ये इसका सिलेबस क्लियर नहीं है, एलेबोरेट नहीं है, तो हमने विभाग से बात की इसके बारे में, जो संबंधित विभाग है, और उनसे कई बार इसके बारे में चर्चा हो चुकी है और उन्होंने बोला कि पहले कई ऐसी परीक्षाएं हुई हैं जिनके अंदर इसी तरह से सिलेबस दिया गया गया है, तो सिलेबस तो इतना ही काफ़ी होता है, ज़्यादा विस्तृत सिलेबस हम नहीं दे सकते हर चीज़ के लिए। और सिर्फ बच्चे अपने खुद की मेहनत से पढ़ें, कोचिंग लें बेशक, लेकिन अच्छी जगह कोचिंग लें यदि लेनी है तो, या खुद के तरीके से पढ़ें और स्टैंडर्ड बुक्स से पढ़ें जो कि प्रिस्क्राइब्ड बुक्स होती हैं उनसे पढ़ें, और कुंजियों पर ज़्यादा डिपेंड ना रहें, किसी भी दलालों के चक्कर में ना आए कि उनको वो टेंथ का सर्टिफिकेट दिला देगा या कोई खेल का सर्टिफिकेट दिला देगा या विकलांग का सर्टिफिकेट दिला देगा, क्योंकि हम सारे जो सर्टिफिकेट्स, सारे जो आपको आप डिग्री लेकर आएंगे उनकी पूरी प्रॉपर जांच होगी, गहन जांच होगी। हमने इस, इस फॉर्म भरने के प्रोसेस में आपके, आपको लिंक, आधार से लिंक भी किया है, और जिन अभ्यर्थियों ने आधार से लिंक नहीं किया है <clears throat> उनको हम अलग से जांच करेंगे। तो यानी कि ऐसी कोई संभावना नहीं कि आप इम्पोस्टर बन के या डमी अभ्यर्थी बन के एग्जाम दे पाएँ। तो यानी कि जो बच्चा मेहनत कर से मेहनत करेगा, जो बच्चा खुद एग्जाम देगा और अपने बलबूते पर आएगा, वो बच्चा सफल हो पाएगा। जो फर्जीवाड़े करके बच्चे आएंगे वो पकड़े जाएंगे, आज नहीं तो कल पकड़े ही जाएंगे। इसलिए बेस्ट है कि आप अपनी मेहनत से तैयारी करें और इसमें सीट सिक्योर करें।